रूस की सेकेनोफ़ यूनिवर्सिटी में नए कोरोना वायरस की वैक्सीन का वॉलंटियर्स पर क्लिनिकल परीक्षण पूरा कर लिया गया है। यूनिवर्सिटी में इस परीक्षण की मुख्य शोधकर्ता एलिना स्मोलयारचुक ने बताया कि परीक्षण में सामने आए रिजल्ट में टीका प्रभावी सिद्ध भी हुआ है। सेकेनोफ़ यूनिवर्सिटी में centre for clinical research on medication की प्रमुख एलिना स्मोलयारचुक ने बताया कि रिसर्च को पूरा कर लिया गया है और इससे साबित हुआ है कि वैक्सीन सुरक्षित है। वॉलंटियर्स को 15 जुलाई और 20 जुलाई को डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। भारत में रूस के दूतावास ने इस संबंध में ट्वीट करते हुए इस बात की जानकारी दी और इसे कोविड 19 के खिलाफ दुनिया की पहली वैक्सीन बताया। यूनिवर्सिटी से डिस्चार्ज किए जाने के बाद वॉलंटियर्स को निगरानी में रखा जाएगा। इस यूनिवर्सिटी में जिस वैक्सीन का परीक्षण किया गया है, वो पहले 18 जून को 18 वॉलंटियर्स के एक समूह को दी गई, जबकि वॉलंटियर्स के दूसरे समूह को ये वैक्सीन 23 जून को दी गई। आपको बता दें कि रूस ने इस वैक्सीन को बनाने का दावा पेश किया है। अभी तक किसी भी देश ने कोरोना वायरस की वैक्सीन का दावा पेश नहीं किया है। ऐसे में माना जा रहा है कि अगर रूस का दावा सच होता है तो दुनिया के सामने पहली Corona Vaccine आ जाएगी। कई देशों में कोरोना वायरस की वैक्सीन के लिए प्रयोग हो रहे हैं। कुछ वैक्सीन के ट्रायल तो शुरुआती दौर में ही फेल हो गए, लेकिन अब रूस के इस दावे से उम्मीद की नई किरण जागी है। अगर रूस का वैक्सीन सफल हो जाता है तो इस महामारी से दुनिया को निजात मिल सकती है। हालांकि भले ही रूस ने वैक्सीन का दावा पेश कर दिया, लेकिन किसी भी वैक्सीन के सफल होने की प्रोसेस लंबी होती है, जिसमें वक्त लगता है। ऐसे में रूस का ये दावा क्या कमाल दिखाता है, ये देखने वाली बात होगी। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.